हरिओम। आज 15 अक्टूबर है 2024। कल अर्जुन ने एक प्रश्न पूछा था। प्रश्न ये था कि स्थितप्रज्ञ लक्षण के बारे में, और शब्द भी उन्होंने दिया था खुद। भगवान ने अपने जो प्रवचन दिया गीता के अध्याय में, उन्होंने ऐसे कुछ शब्द प्रयोग नहीं किया था। भगवान का शब्द था सांख्य यो, सांख्य बुद्धि, योग बुद्धि, सांख्य योग, कर्म योग, ये आदि शब्द था। मगर अर्जुन के जो प्रश्न था, स्थितप्रज्ञस्य का भाषा समाधिस्तस्य केशव स्थितधि किम प्रभाषेत किमासीत व्रजेत किम। ज्यादातर विद्वान लोग चार प्रश्न करते हैं, तो आपको समझने के लिए हम पांच किया, जिसमें स्थितप्रज्ञ एक है व्यवहार के समय, व्युत्थान समय बोलते हैं, और एक है समाधि के समय में। तो अब भगवानों को एक अपॉर्चुनिटी मिला हम लोगों को एक बताने के लिए, क्या स्थितप्रज्ञ लक्षण इसको बोलते हैं, ये टॉपिक को। कभी-कभी अगर सिर्फ तीन दिन कहीं है, गुरुदेव ने भी प्रवचन दिया है, अगर तीन चार दिन देना है तो इस टॉपिक को लिया है। और उनमें उन्होंने, मैंने बताया था, बा अभी बता रहा हूं, उन्होंने क्या किया, आ, तीन शब्द दिया, God wise and world wise and otherwise, ये तीन शब्द है। गॉड वाइज जो स्थित प्रज्ञ लक्षण है, एंड वर्ल्ड वाइज जो संसार में पड़ा रहता, जो संसारिक विषय भोग है, और जो अदरवाइज हो वो अलग। तो गॉड वाइज और वर्ल्ड वाइज एंड अदरवाइज इसको लिया है। तो ये अठारह जो श्लोक है ना, पचपन से लेकर के सेवेंटी टू तक, ये अठारह श्लोक भगवान एक कॉम्पैक्ट करके बता रहे हैं कि इसमें स्थित प्रज्ञ, the man of steady wisdom, इसको इंग्लिश में बोलते हैं। और भगवान ने भी स्थित प्रज्ञ, स्थितधि, तस्य प्रज्ञा प्रतिष्ठिता, ऐसे शब्द आगे हम लोग देखेंगे यूज किया। शंकराचार्य ने बड़ा सुंदर इसको दिया है, हम आपको बता रहे हैं क्या। अच्छा, अभी तक भगवान ने कर्मयोग, कर्मों का त्याग करके ज्ञान निष्ठ ये बताया, अर्थात जो न कर्मणा न प्रजया जो है, जिन्होंने पूरा कर्मों को त्याग कर लिया, डायरेक्ट संन्यास ले लिया, वो कर्म ज्ञान निष्ठा में है। शंकराचार्य अपनी भाषा में बोलते हैं, यो ही आदितः एव संन्यस्य कर्माणि ज्ञान योग निष्ठायाम प्रवृत्तः य च कर्मयोगेन तयोः स्थितप्रज्ञस्य प्रजहातीति आरभ्य अध्याय परिसमाप्ति पर्यंतम स्थितप्रज्ञ लक्षणं साधनं च उपदिश्यते। अर्थात अभी भगवान ने दो किया, एक है ब्रह्मचर्य अवस्थायाम आदितः माने जो वर्णाश्रम के जो आदि है ब्रह्मचर्य अवस्था, तो वो करके वो जो डायरेक्ट संन्यास ले लिया, ब्रह्मचर्य से संन्यास, वो। और एक है जो कर्मयोग करता है, गृहस्थ जीवन में रह करके कर्मयोग, जिनका अंतःकरण शुद्ध हो गया और ज्ञान के अधिकारी हो गए, वो दोनों के लिए जब स्थिति हो जाती है तस्य प्रज्ञा, ज्ञान योग निष्ठा उसको बोलते हैं, ज्ञान योग निष्ठा। देखिए, तो ज्ञान योग में जो निष्ठा होता है, उनके लिए जो जिनकी निष्ठा हो गया उनको स्थित प्रज्ञा कहते हैं, उनके लिए लक्षण और उनके साधन बता रहे हैं। ठीक है, अभी से लेकर ग्रंथ माने अध्याय समाप्ति पर्यंतम, अर्थात अब 55 श्लोक से लेकर के 72 18 श्लोक होता है। इन 18 श्लोक में मैंने जैसे शब्द इंग्लिश का बताया आपको समझने के लिए आसान रहेगा, वो है गॉड वाइज स्थित प्रज्ञा, वर्ल्ड वाइज स्थित प्रज्ञा से अलग है, और अदरवाइज जो पूरा विषय भोग में आएगा श्लोक में प्रणश्यति वो वाला जो अदरवाइज वाला है। एक सुंदर सूत्र आचार्य कह रहे हैं, सर्वत्र ही, अर्थात चारों तरफ सर्वत्र एव ही अध्यात्म शास्त्र, कोई भी अध्यात्म शास्त्र मोक्ष शास्त्र में देखोगे कृतार्थ लक्षणानि, कृतार्थ माने जिन्होंने वही स्थितप्रज्ञों को कृतार्थ कहते हैं, मैन ऑफ परफेक्शन, जो उन्होंने कर लिया, लक्षणानि यानि तानि एव साधनानि उपदिश्यन्ते यत्न साध्यत्वात्। अर्थात जो स्थित प्रज्ञा के लिए उनका लक्षण है, साधक के लिए यत्न करने के कारण, प्रयत्न करने के कारण उनके लिए साधना है। इसको सिंपल भाषा में यानि यानि सिद्धस्य लक्षणानि तानि तानि साधकस्य साधनानि, ये समझ लीजिए। यानि यत्न साध्यानि साधनानि उपलक्षणानि च भवन्ति तानि, क्योंकि यत्न साध्य साधन होते हैं वो ही सिद्ध पुरुष के लक्षण होते हैं। तो ये भगवान यहाँ पर बताया। तो स्थित प्रज्ञा का लक्षण शंकराचार्य ने बड़ा सुंदर जोड़ा है। अब कल से हम स्थित प्रज्ञा का लक्षण जो अठारह श्लोक है एक एक करके अठारह दिन देख लेंगे। हरिओम। मैं आज अभी आपको स्थित प्रज्ञा का एक इंट्रोडक्शन दिया है, कल हम लोग श्लोक में जाएंगे।